So hey everyone, welcome back to another video on my channel. और आज हम बात करने वाले हैं एक बार फिर से सोनी लिव पे आई हुई सीरीज scam 1992 के एक इम्पोर्टेंट कैरेक्टर के बारे में जिसका नाम है Sucheta Dalal. तो आज की वीडियो होगी Sucheta Dalal के ऊपर कि 1992 के स्कैम के बाद उनकी लाइफ कैसे रही, वो कहाँ है और आज की डेट में वो क्या काम कर रही हैं। तो इस वीडियो को एंड तक देखें और अभी तक आपने चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो जरूर कीजिए, मैं आपके लिए ऐसी ऐसी वीडियोस लाता रहता हूँ। तो बात करते हैं कैरेक्टर के बारे में। तो श्रेया धनवंतरी ने निभाया है Sucheta Dalal का कैरेक्टर। वो एक्चुअल रियल लाइफ में भी उनका जो रियल लाइफ कैरेक्टर है वो भी Sucheta Dalal है और उन्हीं की बुक द स्कैम के ऊपर ये वेब सीरीज़ भी बेस्ड है जो उन्होंने अपने हस्बैंड Debashis Basu के साथ मिलकर लिखी थी। आपने वेब सीरीज़ में भी देखा होगा कि उनकी शादी हो जाती है Debashis Basu के साथ जो उनके साथ काम करते हैं। 1993 में उन्होंने ये बुक लिखी थी, उसका टाइटल था the scam who won who lost who got away. Basically इस बुक में उन्होंने लिखा था कि कौन-कौन फंसा और कौन-कौन छूट गया। लोग कहते हैं कि लाइक उन्होंने बियर गैंग के ऊपर नहीं लिखा काफ़ी कुछ, बट उन्होंने लिखा था, बट एक्चुअल में उनके अगेंस्ट कोई एक्शन नहीं हुआ था उस वक्त। इसका एक और रिवाइज वर्जन बना 2001 में इस बुक का, और उसके बाद एक और बार इसकी बुक की रिवीजन हुई 2005 में, जिसमें उन्होंने केतन पारेख स्कैम को भी इसमें इंक्लूड किया। अब इस बुक का टाइटल है the scam from Harshad Mehta to Ketan Parekh. अगर आपको इस बुक को पढ़ना है तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां पे जाके आप इस बुक को बाय कर सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं। I will recommend, अगर आपको पूरा रियलिटी में पता करना है कि क्या हुआ था, कैसे हुआ था, तो इस बुक को आप ज़रूर पढ़िए। तो अब चलते हैं उनके कैरियर के बारे में बात करते हैं। आपको पता ही होगा कि वो बीएससी ग्रेजुएट है, उसके साथ साथ एलएलबी करी हुई है और एलएलएम भी करी हुई है, यानी वो ट्रेंड लॉयर भी है। तो उनकी पहली जॉब थी फॉर्च्यून इंडिया मैगजीन में 1984 में। लेट नाइन्टीज़ में उन्होंने टाइम्स ऑफ इंडिया ज्वाइन किया था, जो वेब सीरीज में भी दिखाया गया है। उसके बाद काफ़ी सारी जो न्यूज़ फाइनेंशियल वेबसाइट्स हैं, फाइनेंशियल अखबार हैं और फाइनेंशियल मैगजीन हैं, उनके लिए उन्होंने आर्टिकल्स भी लिखे। काफ़ी काफ़ी इंडियन एक्सप्रेस के साथ उन्होंने 2008 तक उनका टाई अप रहा था। बिजनेस स्टैंडर्ड हो गया, फाइनेंशियल एक्सप्रेस हो गया, बहुत सारी मैगजीन्स या न्यूज़पेपर्स के साथ उन्होंने काम किया उसके बाद। बट फाइनली 2006 में उन्होंने मनी लाइफ मैगजीन को फाउंड किया अपने हस्बैंड के साथ मिलके, और money life foundation, money life advisory services सबकी वो एज अ फाउंडिंग मेंबर है। और आज की डेट में भी मनी लाइफ को नाम की मैगजीन चलाते हैं उनके पति और वो उनके दोनों के फाउंडिंग मेंबर हैं। उनके आर्टिकल्स वगैरह पब्लिश होते हैं वहाँ पे। उनकी मैगजीन फोर्टनाइट मैगजीन है वो पब्लिश होती है। मनी लाइफ फाउंडेशन के लिए काम करती हैं और मनी लाइफ एडवाइजरी सर्विस में भी काम करती हैं वो।
उन सब की एज अ फाउंडिंग मेंबर हैं वो अपने हस्बैंड के साथ मिलकर शुरू किया था। लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अगर आपको मनी लाइफ की वेबसाइट पे जाके उनके लिखे हुए आर्टिकल्स जो आज के डेट में उन्होंने लिखे हैं वो आप पढ़ सकते हैं। ये तो बात हो गई उनके कैरियर की, और कैरियर में उन्होंने साथ-साथ बहुत सारी कमेटीज़ का भी पार्ट रही हैं, like Narayan Murthy committee on corporate governance बनी थी 2003 में, उनका पार्ट थी, उनका भी पार्ट थी Sucheta Dalal. उसके साथ जो प्राइमरी मार्केट एडवाइजरी कमेटी है सेबी की, उसका भी पार्ट रही है Sucheta Dalal. Investor education and protection fund के लिए जो कमेटी बनाई थी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, उसका भी पार्ट रही है। और कंज्यूमर कंप्लेंट काउंसिल का भी पार्ट रही है। Advertisement standard council of India की जो कमेटी बनाई थी, काउंसिल बनाई थी, उसका भी मेंबर रही है Sucheta Dalal. इसके साथ साथ Ahmedabad based consumer research education centre का भी पार्ट रही है, जो सबसे बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है जो कंज्यूमर इंटरेस्ट के लिए काम करती है। और इसके बाद बैंक ऑफ बड़ौदा की भी स्टैंडिंग कमेटी का पार्ट रही है जो कंज्यूमर सर्विस के लिए बनी थी। और ये तो मैंने कुछ गिनी चुनी आपको बताई है जिसकी मेंबर रही हैं Sucheta Dalal. इसके साथ साथ और भी बहुत सारी कमेटीज़ की मेंबर रही रह चुकी है और है भी। आज की डेट में भी काफ़ी सारी कमेटीज़ की मेंबर हैं Sucheta Dalal, जो कंज्यूमर इंटरेस्ट के लिए काम करते हैं या कंज्यूमर अवेयरनेस के लिए काम करते हैं। उसके बाद बात करते हैं अवार्ड्स के बारे में। आपको पता होगा 1993 में ही उन्हें चमेली देवी अवार्ड मिला था अपनी जर्नलिज्म के लिए। उसके साथ साथ उसी साल उन्हें Femina woman of the substance award भी मिला था। और उनके कैरियर का सबसे बड़ा अवार्ड मिला था उन्हें 2006 में। उन्हें 2006 में पद्मश्री का अवार्ड मिला था, जो इंडिया का थर्ड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है। वो भी उन्हें अपने जर्नलिज्म में जो काम किया है उन्होंने उसके लिए मिला था। तो 2006 में पद्मश्री मिला था। उसके बाद क्या है कि लोगों का है कि उन्होंने और कौन-कौन से स्कैम कवर किए थे। उन्होंने काफ़ी सारे स्कैम कवर किए थे, मेनली जिसमें थे Ketan Parekh scam, S R C R Bhansali scam, Aaron scam और I D B I scam. ये सारे स्कैम उन्होंने कवर किए थे। आज की डेट में अनुग्रह ब्रोकर जो स्कैम हुआ था, फ्रॉड हुआ था, जिसमें कस्टमर्स के साथ अनुग्रह ने एक तरीके से चीट किया था, उसके ऊपर भी काफ़ी कुछ लिखा है Sucheta Dalal ने। आप उनके ब्लॉग जाके पढ़ सकते हैं। उस, उस स्कैम में भी काफ़ी ज़्यादा इन्होंने अपनी स्टोरीज़ को कवर किया है। तो ये थी एक छोटी सी वीडियो Sucheta Dalal के ऊपर पे, उनकी लाइफ आज की डेट में क्या कर रहे हैं वो, और नाइट scam 1992 के बाद उनके साथ क्या-क्या हुआ था। अगर आपके पास कोई डाउट हो नीचे तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं उनका रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करूंगा। चैनल को सब्सक्राइब किए बगैर नहीं जाएगा, और साथ ही साथ मेरे सोशल मीडिया हैंडल्स में मेरे को फॉलो कीजिए, मैं वहाँ पे आपके आंसर्स देता रहूँगा। मैं चलता हूँ, मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, signing off for the day, take care.